लाइफ ओन दी अर्थ जमीन पर जिंदगी असलाम अलेकुम बच्चो आज हम क्लास 3 की साइंस के चैप्टर नमबर वन अपनी पहचान लाइफ ओन अर्थ के बारे में पढ़ते हैं मसकन, हैबिटेड जंगल में रहने वाले जानवर, animals living in the forest हैबिटेट क्या है? क्या आप जिंदा है? जी हाँ, आपको ये कैसे पता है? अगर आप सांस दे सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं और सो सकते हैं तो आप और भी बहुत कुछ कर सकते हैं इनसान, जानवर और पौदे तमाम जानदार चीज़े हैं तमाम जानदार हवा, पानी, सूरज की रोशनी, रहाईश और खाने के बगएर जिंदा नहीं रह सकते हैं तमाम जानदार तब तक ही जिन्दा रह सकते हैं, जब तक उन्हें अपने माहोल से अपनी जरूरत की चीज़े मुएसर होती हैं. आप कहां रहते हैं? अपने घर के बारे में और इट-गिट के माहोल के बारे में सुचिए. यह आपका एन्वार्मेंट है और यही आपका हैबिटेट है. यहां हर तरह के हैबिटेट्स मौझूद हैं, जैसा कि कोल्ड हैबिटेट्स और वर्म हैबिटेट्स. हैबिटेट क्या है? आएए इस पर एक वीडियो देखते हैं. हैबिटेट्स. सियारा जमीन बहुत से मुक्तलिफ किसम के जानदारों का घर है. बर्फानी भालू और पैंगोईन ठंडे तरीन इलाकों में रहते हैं. बंदर और अमेरिकन लंबी चूच वाला परिंदा और गर्मी वाले पौदे नीम गरम और गीली जगों पर रहते हैं. पौदों और जानवों को खुराक, पानी और पनागा की ज़रुत होती हैं जहां वो रहते हैं. उस जगा को कहते हैं जो ये सब चीजें उन जानदारों को महया करते हैं जिनको वहां रहने की ज़रुत है. गरम इस्तवाई जंगल में बहुत सी रहाइशकाएं होती हैं. जमीन जो के वो जानदार जो खुश्की और पानी दोनों जगों पर रह सकते हैं, कीडे मकोडे और फफूंदी के रहने की जगा है. फफूंदी मरी हीवी चीजों को गलाती है और गजायत को वापस जमीन में चस्प कर देती है. अमगाबी जानदार और कीडे मकोडे अपना घर पत्तों में या गीली मट्टी में बनाते हैं. जंगल की चछत मुक्तलिफ किसम के हयातियात के ये रहाईश का है. बंदर और परिंदे दछओं की शाहों पर से अपना घाना है असल करते हैं और पत्तों को अपनी पनागा के तोर पर पर इस्तेमाल करते हैं. एक आम लिबताती जंगल दुनिया के 50 पीसाद जानवरों और पौदों की पर जाती नसल को रहाईश का महया क इनकी रहाइशका को खुराक, पानी और महफूस जगा जहां वो बड़े हो सके महया करना बहुत जरूरी है. जो रहाइशका ये सब कुछ महया करती है, वो मदद करती है उन जानवरों की ताकि वो लंबे अर्से तक जिन्दा रहकर अपने नसल को बढ़ा सकें और अपने बच्चों के साथ इस जगा को शेयर कर सकें. आएए इस पर एक वीडियो देखते हैं जो आपको मज़ीद मालूमात फ़ाहम करेगी. हैबिटेट, वो जगा जहां कोई जानवर या पोदा रहता और नसल कशी करता हो, उसका हैबिटेट कहलाता है. हैबिटेट जानदार को उसकी जरूरत की अशिया, जैसा की खौराक, पानी और ताफ़ज वगएरा फरहम करता है. हर हैबिटेट में जानदारों की कई पौपिलेशन्स आबाद होती हैं. घास के मिदान में घास प्रोड्यूसर्स हैं, ज्यादे तर चन्ने भरे जनवर जैसे की भेड़े, बक्रिया, भैसे और हिरन वगएरा घास के मिदान में पाई जाने वाले जनवरों की चन्न मिसाले हैं. चन्दे गोश्खोर जनवर जैसे के चीते, लूम्रिया, भेडिये और उकाव वगएरा भी इसी हैबिटेट में पाई जाते हैं तालाब का हैबिटेट, दपॉंट हैबिटेट, तालाब जानदारों से भरपूर एक हैबिटेट होता है अलगे, काई, आभी नर्गिस वगएरा पोदे पानी में पाई जाते हैं मचलियों, आभी घटमल, पॉंट, स्केटर्स, भेडिया या मकड़ा, वोल स्पाइडर्स, घूंगे, स्नेल्स और माइक्रोसकोपिक जानदार भी तालाब में पाई जाते हैं सहराई हाबिटेट, देजर्ट हाबिटेट, सहरा खुशकतीन जीमेनी इलाके हैं, यहां बारिश ही कम होती हैं रेटली मिट्टी के वज़ा से बारिश का पानी बहुत जल्द खुशक हो जाता है कुछ पोदे और जानवर हुद को पानी के किल्लत के मताबिक ढाल लेते हैं थोहर, कक्टाई, यूफोर्बिया, छिप्लिया, लिजर्ड्स, सांप सहराई चुहे, कैंग्रु रेर्ड्स, ऊंट वगएरा सहराई हाबिटेट में पाई जाते हैं मरतूब जंगलात का हैबिटेट, दर्वेन फोरेस्ट हैबिटेट मरतूब जंगलात हमेशा नमदार होते हैं, इन में सारा साल बारिशे होते हैं पोदों की एक बड़ी तदाद, जैसा के जड़ी बूठिया, जारी नमाप होते और दरख यहाँ पाई जाते हैं तिटलियों, सांपों, छिप्लियों, तोतों, हमिंग फिरिंदे, यनि हुविंग बर्ड्स, बिलियां, उचीते वगईरा भी इसी हैबिटेट में पाई जाते हैं किसी हैबिटेट में रहने के लिए जानदारों का मवाफकत पैदा कर लेना Adaptations of Organisms to Live in a Habitate पोदे और जानवर मुक्लिव हबिटेट में रहते हैं, इनमें खास खसूसियत पैदा हो जाती है, जो इन्हें अपने हबिटेट में रहने में मदद देती है अडापटेशन से मुराद जानदार के जिसम या रवये में वो तबदीली है, जो इसे अपने हबिटेट में जिन्दा रहने में मदद देती है आभी हबिटेट्स, अक्वेटिक हबिटेट्स, जिसम की नोगदार शकल एक एहम मवाफकत हैं, जिससे जानवर पानी में असानी से हरकत करते हैं बतकों, समंदरी बंगलों और मेंड़ कों में जिली दार पाऊं, पानी में हरकत करने में मदद देने के लिए चुपों का काम करते हैं तेरने वाले पोगई जैसा के आभी सनेल, वाटर, हाईसंद, आभी काई, डाकवीड और आभी कम्हल जमीनी हैबिटेट्स, लैंड हैबिटेट्स, जमीनी हैबिटेट्स में रहने वाले पोगई और जैनवर भी इन जानवरों के जिसमों को शदीद सर्दी में गरम रखती है। बरफानी उल्लू स्नुई आउल के जिसम पर फीदर्स की मोटी तैह होती है। सहराओं में पोदे और जानवर खुद को जुलसा देने वाली गरमी के मवाफिक ठाल लेते हैं। उन्ट के पाउं और बड़ा मेदा सहरा में रहने के लिए मवाफिक प्रिंदों के गीर, शेरों के चिंगार, भेडों की चीहें वगेरा रवएक के मवाफिक पोदे भी खुद को जिन्दा रखने के लिए मवाफिक इख्तियार करते हैं। परतूब जंगलात में सुरज की रोशनी हासिल करने के लिए पोदे बहुत उंचे हो जाते हैं। मुझूद जिन्दी की तमाम इश्काल खुराग के लिए बिलवास्ता या बिलावास्ता सब्स पोदों पर इनहसार करती हैं। रोशनी की शिदद लाइट इंटेंसिटी किसी हाबिटेट में पोदों की तदाद को मतासिर करती हैं। टमप्रेचर किसी हैबिटेट की अबादी में तबदीली ला सकता है। टमप्रेचर में गयर मामूली तबदीली हैबिटेट को मुतासिर कर सकती है। मिसाल के तोर पर गरम पानी में ऑक्सिजन कम होती है, चब पानी गरम हो जाता है तो आप भी जानवों के साथ क्या होगा? पानी जिन्गी के लिए लाजमी है, जहां पानी ज्यादा हो वहाँ जानदार भी ज्यादा पाय जाते हैं. हिजरत यानि माइग्रेशन एक और आमिल है जो किसी हैबिटेट की अबादी का साइस तब्दील करता है जब कुछ फर्द किसी अलाके में नए आते हैं तो इस अलाके की अबादी में इजाफा हो जाता है खुश्क साली यानि ड्राउट वो हालत है जो उस वकट पैदा होती है जब किसी अलाके में एक लंबे अरसे तक बारिश ना हो तालाब या नदियां खुश्क साली के दुरान खुश्क रहती हैं तालाब में रहने वाले ज़्यादा तर पोधे और जानवर मर जाते हैं जिब किसी अलाके में लंबे अरसे तक बहुत ज़्यादा बारिश हो तो इस अलाके में सलाब आ सकता है सलाब के दुरान बहुत से पोधे और जानवर मर जाते हैं या दूसरी खुश्क जगों की तरफ चले जाते हैं माजुकात अस्मानी बिजली किसी जंगल में दरख पर गिरने से जंगल की आपका बाहिस बनती है जल्जले यानि अर्थक्वेक्स सताह जमीन के अचानक लरजने से आते हैं जल्जले किसी हाबिटेट को बड़ी तेजी से तबदील करते हैं आच अक्तूबर 2005 में एक शदीद जल्जले ने पाकिस्तान भर में वसी इलाके को तबाह किया सत्तर हजार से जाइद लोग अपनी जाने गमा बैठे जानवरों और पोदों की बड़ी तदाद भी बरबाद हो गई लोग हाबिटेट को तबदील कैसे करते हैं इनसानी सरगर्मियां भी हैबिटेट को तबदील करती हैं जब हैबिटेट तबदील होते हैं तो कुछ जानदार मर जाते हैं इनसानी बगा के लिए खेती बाड़ी बहुत एहम है लोग को खेती बाड़ी के लिए जमीन चाहिए जिसके लिए वह जंगलात काटते हैं अलूदगी या पॉलेशन हैबिटेट्स में तबदीलिया लाने वार एक और आमिल है अलूदगी जमीन पानी और हवा को नुकसान पहुचाती है अलूदगी इंसानों, जान्रों और पॉदों के लिए नुकसान दे है फिजाई अलूदगी हवा को मतासिर करती है जिस से हम सांस लेते हैं कारखाने और मोटर गार्डिया महौल में फिजाई अलूदगी में इजाफा करते हैं फिजाय अलूद्गी हमारे सिहत और माहोल को नुकसान पोचाती है हैबिटेट का तहफुज कैसे किया जाए How to protect habitats वसाइल के इस्तेमाल में कम्य का मतलब है कि वसाइल का गया जरूरी इस्तेमाल ना किया जाए वसाइल के दुबारा इस्तेमाल का मतलब है कि जो चीज़ें दुबारा इस्तिमाल हो सकती हैं उनको फैंका ना जाए वसाइल की री साइकलिंग का मतलब है कि इस्तिमाल शुदा अशिया इस्तिमार करके नई अशिया बनाई जाए अपने नेक्स लेक्चर में हम इस चैप्टर के बाकी तमाम टॉपिक्स को देखेंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिज